बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ रमज़ान स्पेशल में सहरी के लिए बहुत ही Healthy drink की रेसिपी, जो कि आपको पूरा दिन फुलर रखेगी। तो बहुत ही हेल्दी होने के साथ साथ ये टेस्टी भी है। तो वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। तो इस Healthy drink को बनाने के लिए मैंने खजूरें ले ली हैं पाँच से छः अदद। ये बड़े वाले साइज़ की खजूरें हैं, जो कि अगर आप इसका वज़न करें तो तकरीबन ये डेढ़ सौ ग्राम होंगी। इसका हम बीज निकाल लेंगे। खजूरों को बीज निकाल के साइड में कर देते हैं। अब दूसरी तरफ एक बोल ले लेंगे, जिसके अंदर हम डालेंगे अंजीर, जो कि जाएंगी तकरीबन चार से पाँच अदद। तो ये बड़े वाले साइज़ की हैं, जो कि मैंने चार से पाँच अदद डाली हैं। इसके साथ ही हम डाल देंगे इसके अंदर किशमिश, जो कि जाएगी वन टेबल स्पून। ये रेसिपी उन लोगों के लिए परफेक्ट है जो कि डाइट पर रहते हैं। अब इसमें वन टेबल स्पून डाल देंगे पिस्ते। अब पिस्तों के साथ ही हम इसमें काजू भी शामिल करेंगे। काजू जाएंगे इसमें तकरीबन बारह से पंद्रह अदद। अब इसमें हम ये खजूरें भी शामिल कर देंगे। साथ ही हम डाल देंगे इसके अंदर बादाम, जो कि जाएंगे तकरीबन बारह से पंद्रह अदद ही। अब इसके अंदर हम डालेंगे दूध, जो कि जाएगा गर्म दूध। सभी चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और इसमें डाल देते हैं हम गर्म दूध। गरम गरम दूध हम इसमें डालेंगे और इसको हम सोक कर लेंगे। तो तकरीबन आधा लीटर मैंने इसमें दूध शामिल कर दिया है। साथ ही फ्लेवर देने के लिए मैं इसके अंदर थोड़े से सैफ़रॉन के थ्रेड्स भी डाल रही हूँ, जो कि ऑप्शनल है। देखिए मेरे पास थोड़ी सी सैफ़रॉन थी, ये मैंने शामिल कर दी है। अब सभी ड्राई फ्रूट्स को हमने इस गर्म दूध के साथ सोक करना है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आप चाहें तो पूरी रात के लिए इसको सोक करके रख सकते हैं। दो से तीन घंटे के लिए भी आप इसको सोक करने के लिए रख सकते हैं, ताकि ये सभी चीज़ें अच्छी तरीके से फूल सकें और सॉफ्ट हो जाए, तो इसको ब्लेंड करना आसान हो जाए। तो इसको कर देते हैं हम साइड में। तो तकरीबन मैंने इसको चार से पाँच घंटे के लिए ना सोक करने के लिए रख दिया था। अब ये सभी चीज़ें हमारी देखें बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी हैं और इसको ब्लेंड करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इसको हम निकाल लेते हैं एक ब्लेंडर में। अब सभी चीज़ों को हम ब्लेंडर जार में डाल देंगे। और ये देखें दूध हमने आधा लीटर लिया था, लेकिन ये जो ड्राई नट्स हैं ये थोड़े से ज़्यादा हैं, तो इसके अंदर हम थोड़ा सा और दूध भी शामिल करेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा दूध की क्वांटिटी या फिर पानी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा और दूध डाल रही हूँ, तो एक कप और दूध शामिल कर देंगे इसके अंदर और सभी चीज़ों को हम ब्लेंड कर लेंगे। मैं थोड़ा सा इसके अंदर डाल रही हूँ शहद, जो कि ऑप्शनल है, अगर आप ना डालना चाहें तो आप टोटली स्किप कर सकते हैं। ये मैंने शहद डाल दिया है इसके अंदर थोड़ा सा। तो ये एक कंप्लीट हेल्दी मील है, जो कि आप अगर सहरी में ले लें या फिर इफ्तारी में ले लें तो आप काफ़ी ज़्यादा पूरा दिन फुलर फील रहेंगे और बहुत ज़्यादा एनर्जी फील करते हैं इसको पीने से। तो अगर आप इसके साथ एक बॉयल अंडा खा लें तो आपका पूरा एक ब्रेकफास्ट हो जाता है। तो ये रेसिपी उन लोगों के लिए भी परफेक्ट है जो कि डाइट प्लान फॉलो करते हैं या फिर डाइटिंग करते हैं, और डाइटिंग कर लेने से उनकी बॉडी के अंदर जो डिफिशेंसीज हो जाती हैं, जैसे उसके हेयर फॉल्स होते हैं, और बहुत सारी मिनरल्स की कमी हो जाती है। तो ये जो ड्रिंक है वो एक हेल्दी मील है। अगर आप इस तरह के ड्रिंक्स का इस्तेमाल करते हैं तो आपके अंदर बहुत सारी जो डिफिशेंसीज़ होती हैं ना वो दूर हो जाती हैं। तो देखिए मैंने सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लिया है और ब्लेंड करने के बाद देखें तो ये बिल्कुल स्मूदी वाले टेक्सचर में आ चुका है। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल लीजिए, आप इसके अंदर थोड़ा सा और दूध डाल लीजिए। अब ये ड्रिंक हमारा रेडी है तो इसको सर्व कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक ग्लास ले लिया है जिसके अंदर थोड़ी सी आइस डाल दी है और ये जो हमारा ड्रिंक है ये मैंने डाल दिया है। आइस डालने से इस ड्रिंक की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिन हो जाएगी। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी Energy Drink मिल्क की। उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी इंशाल्लाह आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। बनाएं तो उसका फीडबैक लाजमी शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट रेसिपी वीडियो के साथ। जब तक ले टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।